आशा है आप सब लोग बहुत ठीक होंगे, अपनी तैयारी पे अच्छे से फोकस कर रहे होंगे। इसी के साथ में आज का जो हमारा सेशन है वो आपको पता ही है World Economic Forum से रिलेटेड है। World Economic Forum दुनिया की सबसे बड़ी पंचायत है अगर हम इकोनॉमी के टर्म्स में देखें। ओके, अभी World Economic Forum की मीटिंग चौवनवीं मीटिंग है वैसे तो ये, ठीक है, ये मीटिंग लगभग 15 से 19 तारीख तक चलेगी, 5 दिन की ये मीटिंग रहती है और जनरली ये हर साल जनवरी में ऑर्गेनाइज होती ही है। पर सवाल ये आता है कि हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है इस मीटिंग में, ये जो अभी मीटिंग ऑर्गेनाइज हो रही है इसमें हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। दूसरा, इस मीटिंग के लिए क्या प्रोसेस स्टार्ट हुआ था, कब इसकी जर्नी हुई, वो सारी चीजें कहीं ना कहीं हमारे लिए जानना बहुत जरूरी हो जाता है, ठीक है, क्योंकि हमारी तरफ से एक बड़ा डेलीगेशन गया है, ठीक है, जिसमें हमारे आप देख सकते हो रेलवे मिनिस्टर अश्विनी कुमार जी गए हैं, या women and child development ministry की तरफ से हमारी यूनियन मिनिस्टर स्मृति ईरानी जी हैं, वो गई हैं, और वर्ल्ड के टॉप लीडर्स आ रहे हैं। आप देखोगे कि नामी गिरामी हस्तियां वहां पर प्रेजेंट रहेंगी, बहुत सारी पर्सनैलिटीज, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज, चाहे फिर आप यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल्स की बात कर लो या फिर आप डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूएचओ इनकी तरफ से रिप्रेजेंटेटिव्स की बात कर लो, तो कुल मिलाकर के देखा जाए ना तो ये मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, और वो भी उस समय जब ग्लोबल सिचुएशन बहुत ज्यादा डिस्टेबलाइज्ड है। एक तरफ रशिया यूक्रेन वॉर छिड़ा हुआ है और दूसरी तरफ आप नजर डालोगे तो अभी इजराइल ने इजराइल और गाजा वाला इशू चल रहा है। तो कुल मिलाकर के ये इनस्टेबल सिचुएशन बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक हो रही है, और उस परिस्थिति में दुनियादारी के बड़े लीडर्स मिलके बैठे और इकोनॉमी के लिए बात करें, ये बहुत जरूरी होता है हमारे लिए समझना कि इसकी सिग्निफिकेंस क्या है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारे लिए जो की टेक अवेज हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और साथ में एक स्टोरी भी चलेगी पैरेलली। खैर, सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी बात, आप ये बताइए कि ये जो वर्ल्ड लीडर्स की मीटिंग्स होती हैं वो ज्यादातर स्विट्जरलैंड में क्यों ऑर्गेनाइज होती हैं? एक बार आप सोचिए और कमेंट भी दीजिए साथ में। Good evening, very good evening, hello hello everyone, good evening. ठीक है, तो एक तो ये क्वेश्चन, और दूसरा World Economic Forum इनमें से कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करता है? Global competitiveness report, global gender gap index, दोनों या दोनों में से कोई सी भी नहीं? ये आपको आंसर कमेंट में देना है। अब ये साथ साथ में आपकी ब्रेनस्टॉर्मिंग पैरेलली चलती रहेगी, तो इससे बेनिफिट ये रहेगा कि एक बायलैटरल कॉन्वर्सेशन हमारा स्टैब्लिश हो रहा है। तो आप ये कमेंट करिए, आपके पास में फाइव टू टेन सेकेंड्स है, जल्दी करिए कि World Economic Forum इनमें से कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करता है। ये क्वेश्चन का आंसर आना बहुत ज्यादा जरूरी है, और नहीं आता है तो कंटिन्यू बने रहिएगा इस सेशन में, आपको जवाब मिलेगा इसका। Good evening Anjali, good evening. Okay, answer दी, आंसर दिया जा रहा है smart study, okay, very good very good. बाकी लोग भी दीजिए, जितना जल्दी आप आंसर करोगे उतना जल्दी हम स्टार्ट कर पाएंगे। आदित्य हर्ष, आदित्य हर्ष करेक्ट करो, आपका करेक्ट करो। Okay, very good very good.
चलिए लगभग लगभग सबने जो आंसर दिए हैं वो ठीक है, ठीक है, बोथ ए एंड बी। इसके अलावा भी बहुत सारे रिपोर्ट्स और इंडेक्सेस रिलीज होते हैं, वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिए, और ये वाली बात जरूर ये सोचिए इसके बारे में, क्योंकि स्विट्जरलैंड मामला थोड़ा सा सेंसिटिव है। यूरोप घूमने का अगर सपना पाल लिया तो स्विट्जरलैंड गए नहीं तो फिर गए कहां, सही बात है। तो इसके बारे में सोचना जरूरी है कि ये बार-बार वर्ल्ड लीडर्स की मीटिंग होती है, कभी लड़ाई को सुलझाने की बात करो स्विट्जरलैंड पहुंच जाते हैं, कभी इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करो स्विट्जरलैंड पहुंच जाते हैं। क्या ये मौके ही तलाशते रहते हैं क्या, चक्कर क्या है? चलिए बताइए, जल्दी बताइए। चलो अब देखो मुद्दे पे आ जाते हैं। मुद्दा कुछ यूं है कि World Economic Forum की मीटिंग हो रही है, ये चौवनवीं मीटिंग है, फिफ्टी फोर्थ मीटिंग है। स्टार्टिंग हो गई थी 1971 में, उस जर्नी को हम समझेंगे अभी दो मिनट के अंदर। पर मुद्दा है फिफ्टी फोर्थ मीटिंग हो रही है, वर्ल्ड के टॉप लीडर्स, चाहे वो पॉलिटिशियन हो या किसी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का लीडर हो, डायरेक्टर जनरल हो, कोई भी कहते हैं ना पैसे वाली कोई सेलिब्रिटी है, आपने देखे होंगे कई बार शाहरुख खान भी वहां पर प्रेजेंट होते हैं। आपको यह ध्यान होना चाहिए वैसे तो कि शाहरुख खान जो है वो वर्ल्ड के second rich, second most rich celebrities हैं, ठीक है। सबसे ज्यादा पैसे वाले जो सेलिब्रिटीज हैं उनमें नंबर टू पे आते हैं, ठीक है। बिजनेसमैन है गजब के, तो उनकी प्रेजेंस वहां पर होनी और हमारे डेलीगेशंस का जाना, एनजीओज का प्रेजेंट होना, बड़ी-बड़ी कंपनियों के सीईओज का प्रेजेंट होना, ये बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग बना देता है। चलिए अब की बार मीटिंग का मोटो क्या है? मोटो है भाई रीबिल्डिंग ट्रस्ट। बोलो दुनिया में अविश्वास बहुत फैल रहा है एक दूसरे के ऊपर, मतलब यह है कि कौन किसके पीछे पीठ में छुरा घोंप दे पता नहीं है। तो ये विश्वास कहीं ना कहीं लूज हो रखा है, उसको रीगेन करना बहुत जरूरी है, इस पर ध्यान देने वाली बात है। ये मीटिंग लगभग पांच दिन होगी, 500 सेशंस होंगे और डिफरेंट ग्लोबल चैलेंजेस के ऊपर बातचीत होने वाली है। और वो ग्लोबल चैलेंज है क्या आज के समय में? देखो इकोनॉमी दुनिया की बहुत ज्यादा डिलैप, बहुत बुरी परिस्थिति से गुजर रही है, आपको पता है। वेस्टर्न इकोनॉमीज तो कोलैप्स कर रही हैं, डिक्लाइन कर रही हैं, उनकी इकोनॉमी स्टैंड ही नहीं कर पा रही है। इन्फ्लेशन के हालात देखो, महंगाई यूएसए में आठ परसेंट इन्फ्लेशन, वहां पे दो परसेंट इन्फ्लेशन में लोगों की हालत खराब हो जाती है। आठ परसेंट इन्फ्लेशन हो गई, महंगाई गजब की बढ़ी हुई है, हालत हो गई खराब, ठीक है। तो इसलिए ये मीटिंग बहुत जरूरी है। इसके अलावा माहौल ये भी बन रहा है, जर्मनी के लिए तो ऐसे रिपोर्ट्स भी आ चुकी थी कि मंदी में जा चुकी है जर्मनी की इकोनॉमी, रिसेशन में जा चुकी है। अब रिसेशन का मतलब क्या होता है, एक बात कही जाती है, छोटी सी बात, कि इन्फ्लेशन जो होती है ना, महंगाई बढ़ती है, वो बोले अगर किसी के हाथ से आधी रोटी छीनती है ना, तो बोले रिसेशन पूरी एक रोटी छीन ले जाती है। अब आप देख लो कि मंदी में जा, जा, जाने से बचना है तो ये लड़ाइयां रुकना जरूरी है, ट्रस्ट बिल्डिंग बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। इसीलिए ये तीन की प्रिंसिपल्स पर यहां पर फोकस किया जाएगा। Number one transparency, number two कोहरेंस, नंबर थ्री रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसका मतलब ये कि एक दूसरे के साथ में अगर आप कोई भी एक्शन लेना चाहो तो एटलीस्ट अपनी पॉलिसीज के बारे में एक क्लियर एक्सपोजर तो दो, लोगों को पता तो पड़े कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है। नहीं व्लादिमीर पुतिन की तरह एकदम से अटैक कर दे फिर बोल दे कि हम तो अलग तरीके से सोच रहे हैं। किसी ने भी नहीं सोचा था कि इस तरीके से कोविड की महामारी जाने के बाद में एकदम से पुतिन अटैक कर देंगे, पर हो गया। इसके अलावा कोहरेंस, साथ मिलकर के लड़ना पड़ेगा इन इश्यूज को। और लास्ट में रिस्पॉन्सिबिलिटी कि भाई अगर कहीं पर कोई इंटरनेशनल इशू क्रिएट हो रहा है तो भाई एक दूसरे को साथ मिलकर के चलना पड़ेगा। और दूसरी बात, आपने अगर कुछ बिगाड़ा है तो आप ही सुधारो, ये इनिशिएटिव आपका होना चाहिए। तो इस तरीके की बातें होने वाली हैं इस पांच दिन की मीटिंग में। तो बैक टू द बेसिक्स की बात हो गई कि भाई मेन फोकस हमें हमारे ओरिजिन पे देने की जरूरत है। अब देखो यहां पर ये जो मीटिंग होती है ना World Economic Forum की, ये स्विट्जरलैंड की एक सिटी है Davos, वहां पर ही। और Davos के लिए एक छोटी सी स्टोरी आती है कि क्यों हर बार Davos में ही ये मीटिंग ऑर्गेनाइज होती है, जबकि जबकि जिनेवा में, जबकि स्विट्जरलैंड की एक सिटी है जिनेवा, वहां पर World Economic Forum का हेडक्वार्टर है। मीटिंग Davos में क्यों? उसके लिए एक छोटी सी स्टोरी बताई जाती है। थॉमस मैन एक राइटर रहे हुए हैं, ठीक है, एक राइटर है थॉमस मैन, उनकी एक बुक है, बुक का नाम है द मैजिक माउंटेन। इस बुक में इन्होंने एक बात बताई, बोले Davos में एक आदमी आता है, वो केवल तीन हफ्तों के लिए आता है। क्या सिर्फ तीन हफ्ते बिताने के लिए? पर बोलो वो वहां पर सात साल रह जाता है। इसका मतलब कुछ ना कुछ तो ऐसा Davos में है जो कि एंगेज करता है। सबसे पहली चीज देखो, एनवायरमेंटल और नेचुरल ब्यूटी तो शानदार ही है, आपको भी पता होना चाहिए तो, क्योंकि जब यूरोप की बात आती है ना तो वो कहीं ना कहीं अपने आप में, जब भी यूरोप जाने की बात है स्विट्जरलैंड तो सपने में आता ही है कि वहां तो चलेंगे भाई, वहां की स्नोफॉल देखनी है, वहां के माउंटेन्स विजिट करने हैं, तो वो चीज कहीं ना कहीं अपने आप में रेलेवेंस बना देती है Davos की, ठीक है। तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है। डेलीगेशंस लगभग तीन हजार ग्लोबल डेलीगेट डेलीगेट्स वहां पर पहुंच चुके हैं और उनके बीच में बातचीत अब स्टार्ट भी हो गई है, जो कि हम ऑलरेडी देख चुके हैं। हमारी तरफ से जो डेलीगेशन गया है उनकी बात ऑलरेडी हम कर चुके हैं। आप देखोगे यूएस, चाइना, इंडिया, श्रीलंका, इनकी तरफ से भी रिप्रेजेंटेटिव्स वहां पहुंचे हैं। फिर बात आ जाती है World Economic Forum के बारे में, कुछ बेसिक्स के बारे में जानकारी लेना हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि हम यूपीएससी एस्पिरेंट है। अगर जड़ तक नहीं पहुंचे, बाल की खाल ही नहीं निकाली तो तैयारी क्या? तो तैयारी के लिए कहीं ना कहीं तो नीचे तो उतरना पड़ेगा। चलिए डीप एक जंप लगाते हैं। देखिए ये एक स्विस नॉन प्रॉफिट फाउंडेशन है जिसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी 1971। स्विस मतलब स्विट्जरलैंड बेस्ड ये नॉन प्रॉफिट फाउंडेशन है। इसका मतलब यहां पर डिस्कशंस होते हैं दुनिया के फायदे के लिए, ऐसा नहीं कि हमारा फायदा हो जाए। समझ रहे हैं बात को? इसके अलावा यह कमिटमेंट लेकर के चलता है कि दुनिया में जो कुछ भी परिस्थितियां चल रही है उनको सुधार करके आगे बढ़ा जाए। शुरुआत की थी इसकी फाउंडर या फिर एग्जीक्यूटिव चेयरमैन क्लॉस स्क्वैब उनके द्वारा, जो कि यहां पर आप इमेज देख सकते हो, ये जर्मन प्रोफेसर हैं, ठीक है, जर्मन प्रोफेसर जिनका मैकेनिकल इंजीनियरिंग से अपना कोर्स किया हुआ है। इसके अलावा इनके पास में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से डिग्री भी है। तो ऐसी परिस्थितियों में इनके दिमाग में एक चीज थी कि यूरोप को अगर आगे लेके जाना है तो यूएसए को फॉलो करना सबसे बेस्ट है। आज आप खुद देख लो, हम भी तो कहीं ना कहीं सपनों में या बातों में ये तो फॉलो करते ही है ना कि यार यूएसए इतनी बड़ी पावर बन गई तो हम क्यों नहीं बन सकते। तो वो परिस्थितियां यूरोप में भी थी। सेकंड वर्ल्ड वॉर में कितना बर्बाद हुआ, तो रिकंस्ट्रक्ट करना था, अपनी कंपनियों को दोबारा से ऊपर लेके जाना था। नहीं, वर्ल्ड वॉर से पहले यार ईस्ट इंडिया कंपनी जैसी कंपनियां दुनिया में किसी को आसपास अड़ने भिड़ने ही नहीं देती थी। आज यूरोप कितना पीछे है यूएसए से, तो बोले यूएसए से सीखो कैसे कर रहे हैं ये लोग। इस बात को लेकर के इन्होंने यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम के नाम से, इस World Economic Forum का पहले नाम था यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम, कि बोला हमें मैनेजमेंट सीखने की जरूरत है यूएसए से, फिर बोला आगे बढ़ेंगे। अब आज आप देखो कि उन्हीं बेस्ट प्रैक्टिसेस को एक दूसरे से साझा करने के लिए लोग वहां पर इकट्ठे हुए हैं Davos में, ठीक है। इसके द्वारा जो World Economic Forum है उसके द्वारा रिलीज होने वाले जो इंडेक्सेस है वो यहां पर आप देख सकते हो, energy transition index, global competitiveness report, global IT report, जिसमें इंसीड और कॉर्नवेल, कॉर्नेल यूनिवर्सिटी भी कोलैबोरेट करती हैं। इसके अलावा global risk report, global travel and tourism report, इनके बारे में अपनी ये रिपोर्ट पब्लिश करता है हर साल, जिसमें आपको पता है क्वेश्चन आ जाते हैं यूपीएससी प्रीलिम्स में बार बार, ठीक है। और ये थीम्स है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे ट्रांसपेरेंसी, कोहेरेंस, रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये वर्ड तो बड़े आसानी से दे दिए कि इन प्रिंसिपल्स पे बात हो रही है, पर ध्यान रखना इन पे बेस्ड एथिक्स में क्वेश्चन आते हैं, तो इनको बड़ा डीपली समझना जरूरी है विद एग्जाम्पल्स, समझ रहे हो? तो ये अपने आप में बहुत जरूरी हो जाता है। अब देखो ये जो जर्नी है World Economic Forum की 1971 में स्टार्ट हुई, कैसे हुई ये मैंने बता दिया, वर्ल्ड ये यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम के नाम से कि यूएसए से कुछ सीखो। इन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया, ये कॉन्सेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नाम है स्टेक होल्डर कैपिटलिज्म। बोला कंपनियों में मालिक अक्सर उन्हीं के बारे में सोचते हैं, या तो खुद या फिर जिनका पैसा लग गया सिर्फ उनके बारे में। बिल्कुल गलत। इन्होंने ये बोला यहां पर यूरोपियन, आप कह सकते हो इस यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम में कि भाई अगर आप जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, फॉर एग्जांपल कंपनी के एम्प्लॉय हो, आपके कस्टमर्स हो, दुनिया में कोई भी कम्युनिटी के लोग हों जो कि आपके प्रोडक्ट को यूज करते हैं, अगर आप प्राइवेट सेक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझो तो बोला उनके बारे में सोचना जरूरी है। और इसी को बोला गया स्टेक होल्डर कैपिटलिज्म, कि बोला आप केवल प्रॉफिट के बारे में मत सोचो, आपको सोसाइटी के बारे में भी सोचना पड़ेगा, आपको ग्लोबल इश्यूज के बारे में भी सोचना पड़ेगा, क्योंकि ग्लोबल सेटलमेंट एकदम प्रॉपर होगा तब जाकर के आप प्रोग्रेस कर पाओगे। तो ये सिचुएशन जो थी ये अपने आप में बहुत ही ज्यादा इनोवेटिव थी, जो कि क्लॉस श्वाब ने अपने लेवल पे शुरुआत में दे दी थी, और इसी आधार पर ये World Economic Forum की जर्नी स्टार्ट होती है। इसके अलावा इन्होंने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे काम करने की बात की। आज आप देखो गवर्नमेंट है, एनजीओ है, जिनको सिविल सोसाइटी भी बोल दिया करते हैं, जो कि समाज के भले के लिए काम करते हैं एक्टिवली। इसके अलावा प्राइवेट कंपनियां हैं, ये साथ मिलकर के बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स करती हैं। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से तो ये टारगेट होता है कि लोगों का भला हो सके, प्राइवेट सेक्टर की तरफ से आपके पास टेक्नोलॉजी और आपके कहते हैं ना क्विक एक्शंस हैं वो मिल जाते हैं, और सिविल सोसाइटी दोनों के बीच में बैलेंस बना करके अपने ही कम्युनिटी के लोगों को बेनिफिट के लिए काम करवाते हैं। तो इस तरीके से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट है वो काम करता है। तो कहीं ना कहीं यहां पर आप देख लो ये चीज World Economic Forum से आती है। इसके अलावा यहां पर ग्लोबल इश्यूज पे बातचीत होती है, और जब कभी भी प्रॉब्लम होती है वर्ल्ड में कहीं पर उसके बारे में ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है, बातचीत होती है, डेलिब्रेशन होता है कि आज जो क्राइसिस है, बोले कोविड के बाद में एक बार इकोनॉमी कैसे जैसे एक कहते हैं ना कि डगमगाती हुई थोड़ी सेटल हो रही थी, बट एकदम से पता पड़ा कि इकोनॉमीज फिर से क्राइसिस में चली गई, क्योंकि पहले तो रशिया ने अटैक कर दिया यूक्रेन पे और अब इजराइल गाजा का प्रॉब्लम चल रही है। तो जब घर में लड़ाई होगी, दंगे होंगे, तो भाई प्रोग्रेस कहां? तो ये अपने आप में बहुत बड़ा इशू है। अब आगे देखो 1971 से आगे बढ़ गए थे हम, 73 में आ जाओ। अब अब 73 में अगर आप आते हो तो सबसे बड़ा एक तो इंसिडेंट हो जाता है ब्रेटन वुड्स सिस्टम। आपको पता है आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को ब्रेटन वुड्स ट्विंस बोला जाता है, क्योंकि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में आपको पता है यूरोप को रिकंस्ट्रक्ट करना था, टूट फूट की रिपेयरिंग करनी थी। अमेरिका बहादुर, अमेरिका के पास में पैसा, अब अमेरिका से कैसे हेल्प ली जाए, तो उसके लिए एक सिस्टम बनाया। और दूसरी तरफ कोल्ड वॉर वाली सिचुएशन चालू हो ही गई थी कि यूएसएसआर कहीं यूरोप में अपना प्रभाव ज्यादा ना बढ़ा ले, उसको रोकने के लिए अमेरिका के पास में क्या थे, खजूर, पैसे, तो बना ली व्यवस्था ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक। अब भाई साहब जो बनाएगा ना वो तो अपनी टर्म्स एंड कंडीशन अपने हिसाब से सेट करेगा। तो यूएसए ने क्या किया ब्रेटन वुड्स सिस्टम में, एक फिक्स्ड एक्सचेंज रेट का कॉन्सेप्ट डाल दिया। बोले यूएस डॉलर जो है ये दुनिया में सबसे इंपॉर्टेंट करेंसी है और यूएस डॉलर की जो वर्थ है, वैल्यू है, वो गोल्ड के हिसाब से डिसाइड होगी। और दुनिया में जितनी भी बाकी करेंसीज हैं, चाहे फिर वो पाउंड हो, युआन हो, येन हो, रुपी हो, कुछ भी हो, वो बोले यूएस के साथ में जो यूएस डॉलर है ना उसके हिसाब से उसकी वैल्यू कैलकुलेट होगी। तो कहने का मतलब ये हो गया कि यूएस डॉलर को इतना ज्यादा स्ट्रांग बना दिया यूएसए ने कि गोल्ड की वैल्यू प्राइस अगर ऊपर नीचे होती है तो बोला हमारी भी होगी, अदरवाइज हम भी स्टेबल हैं, चाहे हमारी इकोनॉमी कितना ही बुरा परफॉर्म करे। आज के टाइम पर तो क्या हो चुका है, ये सिस्टम कोलैप्स कर गया। आज तो क्या है भैया, आपकी इकोनॉमी कैसा परफॉर्म कर रही है, कितना माल बेचते हो, कितना खरीदते हो, कितने लोगों की रोजगार है, क्या इकोनॉमी का स्टेटस है, ये मिलकर के डिसाइड किया जाएगा कि भाई साहब आप ये बताओ आपकी करेंसी की ये वर्थ है। जैसे कि रुपी क्यों डिक्लाइन कर गया अभी रिसेंट टाइम में, कहां 75 रुपीस था, 80 पिचासी रुपए पर डॉलर के हिसाब से क्यों चला गया? इसके पीछे कारण एक है कि हमारी इकोनॉमी उतना बढ़िया, नो डाउट बाकियों से अच्छा परफॉर्म कर रही है, पर जो एक्सपोर्ट जो करना चाहिए उतना हम नहीं कर पाए। इसलिए अगर बेचोगे नहीं, खरीदोगे ज्यादा, खरीदने में हम क्या क्रूड ऑयल थोड़ा ज्यादा ही खरीदते हैं, हमारी जरूरत है ना, इसलिए। तो ऐसे में खरीदारी ज्यादा, बेचना हो गया कम, तो बोलो मिसबैलेंस हुआ कि नहीं, प्रॉब्लम हो जाती है इस तरीके से। तो ऐसी परिस्थितियों में ये जो गोल्ड के साथ में डॉलर की फिक्सिंग हुई थी इसको खत्म कर दिया गया। बोला कि आपकी इकोनॉमी कैसा ही परफॉर्म करे यार, हमारे साथ में तो भेदभाव कर रहे हो और आपकी करेंसी बिल्कुल स्टेबल है। तो इस तरीके से ये सिस्टम कोलैप्स कर गया। फिर अरब इजराइल वॉर, इजराइल का तो देखो जिस दिन से ओरिजिन हुआ 1948 से मोर और लेस माना जाता है, उस दिन से लेकर आज तक अरब वर्ल्ड को इजराइल पचता नहीं है, ठीक है। उस टाइम पर की परिस्थितियां हमारी अलग थी, हम पैलेस्टीन के कॉज को और इनको हम बहुत ज्यादा प्रमोट करते थे, नो डाउट आज भी करते हैं, पर उस टाइम इजराइल के लिए खुल के कभी हमने इतनी बातें नहीं की थी। पर आज की परिस्थितियां और उस समय की परिस्थितियों में बहुत फर्क है। दूसरी बात, इस अरब इजराइल वॉर ने एग्जैक्टली मोर और लेस ऐसा ही क्राइसिस क्रिएट किया था जो आज हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं। हालत आपको पता ना, हौती रिबेलियन का किस तरीके से अटैक हो रहा है। और भाई आसपास के जितने भी कंट्रीज थे, यहां देख लो, जॉर्डन देख लो, सीरिया देख लो, इजिप्ट देख लो, इन्होंने मिल करके अच्छे से इजराइल को घेर लिया था। पर इजराइल पहलवान जबरदस्त जवाब दिया, अपनी जमीन को उल्टा बढ़ा लिया, ठीक है। वो बात अलग है यूएसए के सपोर्ट पे ही हुआ था ये, और आज भी वो है। खैर पॉइंट इतना सा है कि फिक्स एक्सचेंज रेट का कोलैप्स हो जाना और इजराइल अरब वॉर के चलते इकोनॉमिक सिचुएशन बहुत बिगड़ गई, सोसाइटीज में क्राइसिस आने लग गए। तो World Economic Forum ने अब सोशो इकोनॉमिक टर्म्स पे भी काम करना शुरू कर दिया। पहले कहां से शुरुआत हुई थी? यूरोपियन मैनेजमेंट में, कि अमेरिका से मैनेजमेंट सीखो और हम अप्लाई करेंगे। बट अब क्या कर दिया, कि सोसाइटी और इकोनॉमी को भी हमें एनहेंस करना है। तो इस तरीके से 73 में अपना कुछ स्टैंड चेंज किया। फिर 75 में आकर के इन्होंने मेंबरशिप का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया कि वर्ल्ड की जो टॉप हजार कंपनियां हैं, बोलो उनको हम मेंबरशिप देंगे। अच्छा, इसके बीच में एक छोटी सी चीज मैं ऐड कर दूं, ये जो PDF है जिससे मैं पढ़ा रहा हूं वो PDF आपको Telegram Channel पे मिल जाएगी, आप Telegram Channel ज्वाइन कर लो, ठीक है। आते हैं फिर से टॉपिक पे। तो मेंबरशिप स्टार्ट हो गई, टारगेट हो गया मेंबरशिप कि भाई किसी भी तरीके से उसी को हम मेंबर बनाएंगे जिसके पास में अपनी इकोनॉमिक परफॉर्मेंस अच्छी है, जिनकी पॉलिसीज अच्छी है। अच्छा, इसी आप कौन, एक मैंने अभी जो वर्ड आया था ना स्टेक होल्डर कैपिटलिज्म, इस कॉन्सेप्ट के ऊपर एक छोटी सी चीज आपको याद आ जानी चाहिए कि हमारे देश में भी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी 2013 का जो एक्ट है, कंपनीज एक्ट, उसके तहत कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो कॉन्सेप्ट है कि भाई लोगों के भले के लिए भी काम करे कंपनियां, केवल खुद के भले, खुद का जेब भरने के लिए नहीं, तो वो जो चीज है वो यहां से इंफ्लुएंस आ जाती है कि आप अपने एम्प्लॉइज के बारे में सोचो, आप अपनी जनता के बारे में सोचो। Got the point? चलिए आगे पहुंचे 79, 79 में, उधर 78 में आपको पता है चाइना ने ओपन डोर पॉलिसी इंप्लीमेंट कर दी थी। अगर आप लाइव सेशन कंटिन्यूस फॉलो कर रहे हो तो आपको ये पता होगा कि 78 में डेंग जियाओपिंग ने अपनी ओपन डोर पॉलिसी इंप्लीमेंट की, एग्जैक्टली वैसे जैसे हमने एलपीजी पॉलिसी इंप्लीमेंट की थी 1971। ओके, तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो इधर चाइना ने अपनी इकोनॉमी को ओपन किया, यूएसए के साथ रिश्ते थोड़े से इंप्रूव हुए, और इसी चीज को फॉलो करते हुए यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम, जो कि World Economic Forum के नाम से आज जाना जाता है, उसकी तरफ से भी चाइना के इकोनॉमिक डेवलपमेंट कमीशन के साथ एंगेज, एंगेजमेंट बढ़ गई। कहने का मतलब चाइना को एक अलग ही इकोनॉमिक रिकॉग्निशन मिलने लग गया जब वो पॉलिसीज इंप्लीमेंट हुई, क्योंकि वेस्टर्न सोसाइटी, जिसमें यूरोप की बात कर लो जहां पर World Economic Forum लोकेटेड है, यूएसए की बात कर लो, ये तो भाई लिबरल डेमोक्रेटिक सिस्टम पे चलने वाले हैं, ये तो प्राइवेट सेक्टर की प्रमोशन की बात करते हैं, ये तो कंपटीशन की बात करते हैं, और चाइना ने ओपन डोर पॉलिसी पे यही काम किया था। तो कुल मिलाकर के ये पहला non profit non governmental organisation था जिसने चाइना के डेवलपमेंट में अपनी एंगेजमेंट दी। इस तरीके से इसका एक कहते हैं ना कि जो प्रमोशन है इकोनॉमी का, उसमें World Economic Forum हमेशा आगे रहता है। इसमें देखो वर्ल्ड के नामी गिरामी लोग का पार्टिसिपेशन होता ही, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं। अब आ जाओ आगे 1998 में। 1998 में जब ये मीटिंग हो रही थी तो उसमें एक थोड़ा सा एक्सपेंशन और कर दिया, बोला अब हम केवल इकोनॉमी के बारे में सोच रहे हैं, पर सही मायने में समाज के उत्थान के लिए, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए हमें पॉलिटिकल लीडर्स का भी पार्टिसिपेशन लाना पड़ेगा। तो वो पॉलिटिकल लीडर्स के पार्टिसिपेशन के लिए कह दिया कि हर कंट्री, जो भी कंट्रीज इकोनॉमिकली लिबरल है, जिन्होंने अपने यहां पर प्राइवेट सेक्टर को ज्यादा प्रमोट कर रखा है, गवर्नमेंट सेक्टर को थोड़ा कंट्रोल कर रखा है, लाइसेंस राज नहीं है, हर चीज में गवर्नमेंट से अप्रूवल लेने की नौबत नहीं है, बोला उन देशों के फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो आकर के हमसे पार्टिसिपेशन या मीटिंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से 98 में ये प्रोविजन निकाला कि 10 तो डेवलप्ड और 10 ही डेवलपिंग कंट्रीज के जो लीडर्स हैं, वर्ल्ड की टॉप 20 इकोनॉमीज के जो फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं वो आकर के हमारे साथ में मीटिंग कर सकते हैं। शुरुआत हो गई यहां से एक तरीके से जी ट्वेंटी की, जिसमें सबसे पहले फाइनेंस मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई। फिर समय बीता 2008 में इसी जी ट्वेंटी के जो टॉप लीडर्स हैं, पॉलिटिकल लीडर, जिसको समिट लेवल मीटिंग बोली गई, जो कि इंडिया ने 2023 में होस्ट की थी, दिल्ली का काया पलट हुआ था, ठीक है। तो आप देखोगे समिट लेवल मीटिंग जो है वो 2008 में यूएसए ने ऑर्गेनाइज कराई वॉशिंगटन डीसी में। तो इस तरीके से जी ट्वेंटी जो कि वर्ल्ड की टॉप 20 इकोनॉमीज का ग्रुप है, उसका ओरिजिन भी World Economic Forum की डिफरेंट मीटिंग से निकलता है। तो ये अपने आप में आप, अब आप समझ चुके होंगे कि कितना इंपॉर्टेंट आज का ये हमारा सेशन रह रहा है आपके लिए। अब बात आती है कि ये बातचीत कहां कहां पर फोकस करने वाली है। देखो की इश्यूज रहेंगे इकोनॉमिक ग्रोथ, भाई मार धाड़ बंद करो, प्रोग्रेस करो, आगे बढ़ो। क्लाइमेट चेंज, ये तो अपने आप में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अभी दुबई में मीटिंग हुई, वैसे तो देखो क्लाइमेट चेंज के लिए बार बार बोला जाता है, बोला बातें तो बड़ी बड़ी करवा लो नेताओं से, काम कुछ होता नहीं है, तो वो चीज एक अलग है। But yes, climate change is a big problem, big threat at front of humanity, तो इसको भी टैकल करना हमारे लिए जरूरी है। एनर्जी सिक्योरिटी, जब से रशिया यूक्रेन क्राइसिस और उसके वो तो सोना अब सुहागा हो गया, इजराइल गाजा वॉर, तो एनर्जी क्राइसिस आ रहा है कि नहीं? यूरोप को तो बहुत ज्यादा मुश्किलें आ रही है। देखो सीधी बात है, आपने इंडिया ने तो रशिया से सस्ते में खरीद लिया तेल, पर रशिया को या फिर दुनिया में यूरोप को बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि रशिया पे सैंक्शंस लगाए उनको उन्होंने, और उसके चलते रशिया ने अपनी अपनी जो एक तरीके से वो बेचना था जो भी तेल गैस उसको बंद कर रखा है, तो ऐसे में वो क्राइसिस में है। तो ये भी एक थीम रहेगी इस मीटिंग में। इसके अलावा सिक्योरिटी वाला पॉइंट बता ही दिया। टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, भाई ये तो बहुत बड़ी इमरजेंसी है, बहुत बड़ी एक इमरजेंसी सिचुएशन बोल सकते हो कि जिसमें चैलेंजेस भी है और कहीं ना कहीं प्रोमिसेस भी हैं, तो इसका प्रॉपर रेगुलेशन हो, इस पे भी काम किया जाएगा। गवर्नेंस इंप्रूव हो, सरकारें जो कुछ भी कर रही हैं प्रॉपर पॉलिसी बनाए, लोगों के वेलफेयर का काम करें। अल्टीमेट टारगेट है ह्यूमन डेवलपमेंट, इंडिविजुअल्स की वेलफेयर इंश्योर होना, अल्टीमेटली सोसाइटी का वेलफेयर हो जाएगा। फिर बात आती है लास्ट में भारत की। देखो जी, भारत के लिए इमीडिएट रिस्क बताई गई है कि बोला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से मिस इंफॉर्मेशन और डिसइंफॉर्मेशन, मिस इंफॉर्मेशन गलत सूचना, डिसइंफॉर्मेशन जानबूझकर दी हुई गलत सूचना जिसके चलते आप समाज में या फिर रोड चलते दंगे या प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हो। मिस इंफॉर्मेशन और डिसइंफॉर्मेशन में ये डिफरेंस आपको ध्यान रख लेना है। डिसइंफॉर्मेशन का मतलब क्या हो गया कि कोई इंटेंशनली आपसे गलत करवाना चाहता है गलत इंफॉर्मेशन के बेसिस पे, तो ये चीज कहीं ना कहीं टैकल करनी जरूरी है। और इसमें बोला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर बन रहा है। इसके अलावा हमारे समाज में पोलराइजेशन, आप देखो थोड़ी सी बात क्या बोल दो दंगे भड़कने के लिए तैयार बैठे हैं, तो ये बोला इंडिया के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। इसके अलावा हमारे यहाँ पर इन्फेक्टियस डिजीज, अभी भी कोरोना जैसी बीमारियां टैकल में नहीं आ रही हैं, बहुत ज्यादा इशू आ रहा है। इकोनॉमिक इलिसिट एक्टिविटीज, दो नंबर के काम बहुत बढ़ रहे हैं, इनको रोकना चाहिए। इनकम इनइक्वालिटी, पैसे वाला बहुत पैसे वाला बन गया, आपने सुना होगा के टाइप ग्रोथ, पैसे वाला बहुत पैसे वाला, गरीब नीचे जा रहा है, ये गैप। और लास्ट में लेबर शॉर्टेज, पर वो भी कौन सी, स्किल्ड लेबर शॉर्टेज। ये चैलेंजेस कहीं ना कहीं इंडिया के सामने हैं, तो इनके ऊपर बातचीत होगी। अब देखो इशू हमारा लोकल है बट डिस्कशन ग्लोबल फॉर्म में होगा, ग्लोबल फोरम में, तो बातचीत में कुछ ना कुछ तो आउटकम निकलेगा सोल्यूशन के तौर पे। इश्यूज ग्लोबल हैं पर हमारी तरफ से सजेशंस जाएंगे, तो ये होती है पंचायत की असली नींव, बातचीत होनी चाहिए बराबर, ठीक है जी। चलिए आपके कल के क्वेश्चंस हैं, दोनों के आंसर यहां पर देख सकते हो। Malabar exercise, US, Australia, Japan, India, China नहीं है, ठीक है। और फिर पूछा था आपसे फोर्मोसा रेजोल्यूशन, ये देखो 1979 का यूएसए का रेजोल्यूशन है, ठीक है। इस रेजोल्यूशन में फोर्मोसा मतलब ताइवान का पुराना नाम है, ये भी सेशन हम कवर कर चुके हैं, लाइव सेक्शन में जाकर के देख लो प्लीज, आपको सब समझ में आ जाएगा ताइवान चा-, चाइना ताइवान का क्या इशू अटक रहा है, ठीक है। तो यहां पर आंसर आपका चला जाएगा यूएस एंड ताइवान, ठीक है। तो इस तरीके से आज के इस सेशन में इतना ही, मिलते हैं फिर कल एक और टॉपिक के साथ में। बस आप साथ बने रहिए। देखो कॉन्फिडेंस तभी आता है जब यहां स्ट्रेंथ दिखती है ना, तब कॉन्फिडेंस आता है। और गारंटी है मेरी, अगर साथ बने रहोगे तो इसी तरीके से बढ़िया बढ़िया कंटेंट आपको डेली मिलेगा, Monday to Saturday with questions, ठीक है। चलिए धन्यवाद बहुत बहुत, बने रहिए हमारे साथ में पीडब्ल्यू OnlyIAS के साथ। Thank you.